हेलो फ्रेंज, वेलकम बैक टो मैं चैनल, मैं आपकी दोसोनी आज फिर हाजिर हो एक नए वीडियो के साथ, तो आज के वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आए हूँ, दो बहुत ही प्यारी सी ड्रैसिस की कलेक्शन, जिसमें एक आएगा हैवी फ्लेर्ड अनार्कली ग जो की कुछ इस तरह से आएगा, आप देख सकते हैं कितना हैवी गाउन है, इससे पहले के हम गाउन के डिटेल में जाएं, अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मेक शूर मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा, और मेरी वीडियो गाउन में क्या क्या आएगा, इस गाउन में आएगा एक डुपट्टा और एक बहुत ही प्यारा सा हैवी सा गाउन, तो सबसे पहले मैं आपको गाउन ही दिखा देती हूं, क्योंकि बहुत ही सुन्दर गाउन है, आप देख सकते हैं, फर्स लूप में आपको इसका दिख सकते हैं peach color बहुती sober सा soft सा color लग रहा है और इसके उपर जो embroidery है वो भी बिल्कुल तड़कती भड़कती नहीं की गई है बिल्कुल sober सी embroidery इसके उपर की गई है जो की off white color में की गई है और embroidery की quality आप देख सकते हैं मैं आपको नजदीक से दिखा रही हूं काफी finishing के साथ embroidery जो है की गई है गाउन का जो material है वो soft georget दिया गया है georget अच्छी quality का है कोई दिक्कत नहीं है soft georget है अंदर की तरफ जो है lining attach है जो की चोली में भी और flare में भी पहले से attach है fully ready made gown है 42 बस size तक आप इसको वेर कर सकते हैं उससे गई है जो front or back दोनों round में neck आएंगे और जिस तरह से front side पर आपको embroidery दिख रही है इसी तरह से आपको back side में भी same pattern में embroidery दी गई है तो front और back दोनों embroidered आएंगे और 3-4 इसकी sleeve दी गई है और sleeve में इस तरह से frill का work किया गया है overall sleeve भी काफी fancy बनाई गई है और sleeve के ऊपर आप देख सकते हैं इस तरह से same of white color में embroidery की गई है तो यह इसकी sleeve आएगी तो यह होगी इसकी चोली चोली के बाद जो है यहां से इसका flare start हो रहा है और flare जो है वो layers में बनाया गया है और गाउन का जो flare है वो बहुत ही ज्यादा है बहुत ही ज्यादा heavy flare बनाया गया है गाउन में आप देख सकते हैं इस तरह से और नीचे की तरफ जो layer है उसमें आपको बिल्कुल bottom में इस तरह से border मिल रहा है जो की embroider आएगा जिस तरह से चोली में embroidery की गई थी इस तरह से border में embroidery की गई है और यह वाला border जो है वो आपको पूरे गाउन में आगे पीछे पूरे flare में मिलेगा जो की कुछ इस तरह से आएगा I hope कि आपको अच्छे से नजर आ रहा होगा इसका flare इतना ज्यादा है कि मैं अच्छे से आपको दिखा भी नहीं पा रही हूं और यह काफी heavy भी हो रहा है तो यह कुछ इस तरह से आएगा आप अच्छी है और पहनने में इसका लुक जो है काफी प्यारा आ रहा है मैं आपको थोड़ा से वेर करके दिखा दूँगी जिससे आपको इसके लुक का आइडिया हो जाएगा तो यह जो है यह हमारा गाउन आएगा यह हो गया गाउन आपको इसका डुपट्टा दिखा दे आएगा और मेडल में भी आपको अच्छा सा इंब्रॉइडरी का वर्क मिल रहा है तो अवरोल डुपट्टा भी काफी प्यारा काफी सुन्दर लग रहा है और इस गाउन के साथ जो है इस रुपट्टे का लुक बहुत अच्छा आ रहा है यह जो ड्रेस है यह लुक पसंद आता है तो आप मुझे वर्ट सेब करके अपना प्लेस कर सकते हैं तो यह हो गया हमारा गाउन अब मैं आपको दिखायते हूं मेरी सेकंड रैस जो की है एक लहंगा मीरर बर का लहंगा है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा स्काई ब्लू कलर का लहंगा है दोनों लहंगा देख लेते हैं कैसा आएगा तो पहले मैं आपको इसका लहंगा दिखा देती हूं लहंगा जो है कुछ इस तरह से आएगा आप देख सकते हैं यह लहंगे का लूक आएगा स्काई ब्लू कलर का लहंगा है और कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है एक लहेंगे का जो work है वो पूरे लहेंगे में mirror work जो है वो किया गया है और ये जो है ये artificial paper mirror है जो की ना ही तूटते हैं ना ही निकलते हैं इनका जो look है वो हमेशा ऐसा ही बना रहता है semi stitch condition में लहेंगा आएगा यानि के पूरा लहेंगा ready है जस्ट आपको side की एक सिलाई जो है वो लगवानी है और लहेंगा ready है वेर करने के लिए उपर की तरफ इस तरह से belt दी गई है और belt के उपर इस तरह से paper mirror का heavy work किया गया है लहेंगे का जो fabric है वो soft net है net अच्छी quality का है बिल्कुल soft net use किया गया है और पूरे लहेंगे में आपको इस तरह से mirror work मिल रहा है कलीदार pattern में लहेंगा बनाया गया है और सारी कलीओं के उपर आपको इस तरह से paper mirror का heavy work मिल रहा है तो आप देख सकते हैं इस लहेंगा काफी भरा भरा लग रहा है और नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो नीचे की तरफ बहुत ही heavy paper mirror का work है जो की पूरे flare के उपर किया गया है मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से ये जो work है ये पूरे लहेंगे में नीचे की तरफ किया गया है मैं आपको नजदीक से दिखा देती हूँ कितना सुन्दर इसका look आ रहा है तो ये work जो है आपको पूरे लहेंगे में मिलेगा है बहुत ही जादा अट्रेक्टिव लग रहा है तो आहाप देख सकते हैं यह वाला जो वह यह आपको पूरे लहंगे में ऐसंग बोटम में दिया गया है दो और निचे की तरफ आपको can can be attached मिल रहा है जिससे इसका जो फ्लेर है वो काफी अच्छा फूला हुआ आ रहा है तो यह can can आपको इस लेंगे में दिया गया है ओवरोल लेंगा जो है quality wise काफी अच्छा बनाया गया है काफी सुन्दर है और इसका जो color है इसका जो look है वो एकदम different आ रहा है और काफी प्यार आ रहा है 42 waist size तक आपी से वेर कर सकते हैं इजी लिए आ जाएगा उससे ज़्यादा waist को यह नहीं आएगा तो आप देख लीजिएगा maximum 42 waist size तक आपी से वेर कर सकते हैं तो यह हमारा लेंगा हो गया जो की look wise quality wise काफी सुन्दर है मैं थोड़ा से इसको वेर करके लिखा दूंगी जिस का blouse है और आपको कुछ इस तरह से blouse का जो है fabric दिया गया है और पूरा जो blouse का piece है वो paper mirror से भरा गया है और बहुत ही सुन्दर embroidery के साथ जो है mirror fix किये गए हैं जो कि बिल्कुल भी निकलने वाले नहीं है तो यह जो blouse है आप कुछ इस तरह से बनाएंगे तो इसका front और back जो है दोनों अच्छे से भरा हुआ बनेगा और नीचे की तरफ इस तरह से work मिल रहा है जो कि आपकी यहाँ पर blouse की bottom साइड में आएगा तो blouse का जो look है वो बनने के बाद बहुत सुन्दर आएगा पूरा heavy mirror work का blouse बनेगा तो आप देख सकते हैं यह कुछ इस तरह से जो पूरी स्लीव है उसमें इस तरह से यह mirror work आएगा और bottom में आपको इस तरह से बहुत heavy सा work दिया गया है तो यह जो है फुल स्लीव आपको इस तरह से दी गई है जिसका look कुछ इस तरह से आएगा तो यह हो गई हमारी स्लीव तो overall plouse काफी सुन्दर बनाया गया है और क्य जो यह कुछ इस तरह से आएगा soft net का fabric है sky blue color का डुपट्टा है पूरे डुपट्टे में इस तरह से paper mirror का heavy work किया गया है यह जो work है यह आपको four side पूरे डुपट्टे में मिलेगा आप देख सकते हैं 2.2 मिटर का डुपट्टा आएगा अच्छी खासी लंबाई चोड़ा डुपट्टे में दी गई है और लहेंगे के इस आपसे डुपट्टा बहुत ही ज्यादा सुन्दर है और मिडर में भी आपको इस तरह से paper mirror का work मिलेगा तो आप देख लीजिए overall डुपट्टा भी काफी सुन्दर बनाया गया है बहुत प्यारा लग रहा है और काफी heavy function हो आपके किसी खास की wedding हो या फिर कोई अच्छी पार्टी में आपको जाना हो आप इस लहेंगे के साथ जा सकती है बिल्कुल different लहेंगा है normal color से हटके इसका color रखा गया है work भी silver में किया गया है जो कि sky blue के साथ बहुत ही अच्छा combination बन रहा है पहनने के बाद लुक बहु आप चाहें लहेंगा कह लिजिए colors कह लिजिए work कह लिजिए उनमें कहीं पर भी कोई शिकायत के बुझाइश नहीं है और इतना ज्यादा प्राइस भी नहीं है अगर आप इन dresses को market से purchase करना चाहेंगे तो इतना heavy flare वाला gown इतना सुन्दर mirror वर्क का लहेंगा आपको 5000-7000 इस रेन से कम कहीं पर भी नहीं मिल सकता है तो आपको ये काफी अच्छी डील मिल रही है अगर आपको कोई special day आने वाला है तो आप इन में से किसी ब्रेस के साथ जा सकते हैं तो ये थाज का वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो like, share, subscribe करना बिल्कुल भी न भूलिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, till then, bye!